प्रणाम
हेलो।
जी, मैं बोल रहा हूं, बात कीजिए।
सर पंचकुला जिला से बोल रहा हूँ, आशु वर्मा।
जी बोलिए बोलिए, प्रणाम।
मेरी माँ को ना अधरंग हुआ है जी।
अच्छा, अधरंग हुआ है।
हाँ जी, हाँ जी।
अधरंग के लिए मैं कई बार कहा है, अब फिर से एक बार दोहरा देता हूं।
हाँ जी, हाँ जी।
Anulom-Vilom प्राणायाम अधरंग के लिए सबसे अच्छा है। मुझे भी बचपन में अधरंग हुआ हुआ है। मुझे तो इस प्राणायाम के बारे में, योग के बारे में पता लगा 9 वर्ष की उम्र में, तब मैं आसन करना शुरू किया। और प्राणायाम के बारे में मुझे पता लगा 25 साल की उम्र में। उससे पहले प्राणायाम का इतना ज्यादा लाभ है। प्राणायाम ध्यान के लिए, समाधि के लिए, चित्तवृत्ति निरोध के लिए, उसके लिए अच्छा है, लेकिन प्राणायाम से व्याधि भी दूर होती है, इसका मुझे बहुत देर में पता लगा। और वो भी कब पता लगा, जब हमने कुंडलिनी जागरण के लिए लोगों से Kapalbhati, Anulom-Vilom आदि कराना शुरू किया, तब लोगों ने कहा कि स्वामी जी समाधि वाली बात तो बाद की बात है, हमारी ये व्याधि दूर हो गई। Anulom-Vilom किया, हमारा ब्लड प्रेशर ठीक हो गया, स्ट्रेस ठीक हो गया, माइग्रेन पेन ठीक हो गया। ठीक है, थोड़ा उसमें सिर दर्द में हमने मेधावटी का और हाई ब्लड प्रेशर में मुक्तावटी आदि का इस्तेमाल करवाया। लेकिन आपको एक बात बता रहा हूं खास, जितने भी रोग हैं उन सब में प्राणायाम तो लाभ करता ही करता है। लकवे के अंदर सबसे ज्यादा लाभ करता है Anulom-Vilom. एक एक घंटा कर सकते हैं, सुबह दोपहर शाम। जिनको बहुत ज्यादा Paralysis हो तो बाहर घूम भी नहीं सकते बड़ी उम्र में, तो Anulom-Vilom प्राणायाम करने से Paralysis, लकवा, अधरंग ठीक हो जाता है। मेधावटी, अश्वशिला कैप्सूल, इसमें अश्वगंधा शिलाजीत दोनों हो जाते हैं। मेधावटी, अश्वशिला कैप्सूल, ये सुबह शाम मेधावटी 2-2 गोली, अश्वशिला ये भी 2-2 दे सकते हैं दूध के साथ, और आप देखेंगे Paralysis आपका ठीक होता चला जाएगा। माँ का ज़्यादा प्रॉब्लम है अभी तो कुछ दिनों तक एकांगवीर रस, रसराज रस, योगेंद्र रस, प्रवाल पिष्टी, मोती पिष्टी, ये अपने पतंजलि मेगा स्टोर, चिकित्सालय, आरोग्य केंद्र जो भी आपके नज़दीक में, वहाँ से जा कर के ये भी ले लेना, इससे जल्दी आराम हो जाएगा। मैं सबके लिए एक दो बातें और बताना चाहता हूँ। जिनको भी ये इस तरह से कोई प्रॉब्लम है और योग भी सीखना है, तो हमारे पूरे देश में हमारे योग शिक्षक हैं, उनकी क्लासों में जाकर के आप प्राणायाम के सही तरीके, आसनों के सही तरीके ये भी ज़रूर सीखें। पूरे देश में 1 लाख से ज़्यादा हमारे योग की कक्षाएं चलती हैं, हर जिले स्तर पर, तहसील स्तर पर और बड़े गाँव में भी, और उसका भी आप ज़रूर लाभ उठाएं, क्योंकि योग आपको दूसरा जन्म देता है। एक जन्म माँ की कोख से मिलता है, योग के द्वारा तो आपको दूसरा जन्म मिलता है।